यहाँ पे ताल की क्वीन हैंगिंग है, नाइट हैंगिंग है, लेकिन ये सब छोड़ के ताल ने खेला ई टेक्स एफ सिक्स और हैंस उस वक्त लिखते हैं कि वो शॉक हो गए पूरी तरीके से। तो वेलकम दोस्तों, आज का जो गेम है बहुत ही शानदार है। ये खेला था mikhail Tal, जिन्हें magician फ्रॉम Riga भी कहा जाता है, और ये eighth World Chess Champion थे जैसा आपको पता ही होगा। और ये ताल का one of the most shocking queen sacrifice कहा जाता है और इसके लिए उन्हें एक किस भी मिला था। तो देखते हैं गेम पे। तो ये उन्होंने खेला था हैंस है, तो ये गेम ताल ने खेला था हैंस हेक्ट के खिलाफ। तो ताल के पास थे व्हाइट पीसेस और गेम की शुरुआत हुई डी फोर। यहाँ पे आया नाइट एफ सिक्स, सी फोर, यहाँ पे खेला गया ई सिक्स, नाइट एफ थ्री, यहाँ पे आया B six, queen's Indian defence खेला हेक्ट ने। क्वींस इंडियन डिफेंस में बिशप फियानकेटो होगा और यहाँ पे आया knight C three, bishop B four, इस नाइट को पिन करते हुए यहाँ पे आया बिशप जी फाइव, ताल ने भी पिन किया। यहाँ पे आया बिशप बी सेवन, यहाँ पे आया ई थ्री और यहाँ पे खेला गया एच सिक्स, इस बिशप को अटैक करते हुए। तो बिशप एच फोर, यहाँ पे आया bishop takes C three check. ये बिशप इसलिए एक्सचेंज हुआ क्योंकि हैंस का आइडिया है कि वो एट डी सिक्स और ई फाइव वगैरह खेलेंगे, डार्क स्क्वायर पे पॉन रखेंगे, इसीलिए उन्होंने डार्क स्क्वायर बिशप एक्सचेंज किया। यहाँ पे आया बी टेक्स सी थ्री, यहाँ पे आया डी सिक्स एज प्लान्ड, यहाँ पे आया नाइट डी टू। आइडिया कि हम लोग ई फोर वगैरह पुश करेंगे तो सपोर्ट के लिए। यहाँ पे आया ई फाइव। यहाँ पहले ताल ने खेला एफ थ्री, क्योंकि ये स्क्वायर नाइट से कंट्रोल करते हुए इस बिशप को अगर ज़रूरत पड़े यहाँ आने पे और ये पॉन भी हैंगिंग ना रहे। यहाँ पे आया क्वीन ई सेवन और यहाँ पे आया ई फोर। यहाँ पे अगर आप पॉन कैप्चर करते हैं तो यहाँ पे क्वीन टेक्स पॉन आएगा, ये पॉन भी अटैक है आपका और ये भी, आपको बिशप एफ टू खेलना पड़ेगा, इसीलिए यहाँ पे ताल ने खेला ई फोर। यहाँ पे आया knight B D seven. Idea हम लोग इस नाइट को यहाँ से यहाँ लाएंगे और इस बिशप पे भी अटैक कर सकते हैं। यहाँ पे आया बिशप डी थ्री, इस बिशप को डेवलप करते हुए knight F eight as plan, C five, यहाँ पे आया डी टेक सी फाइव और यहाँ पे आया डी टेक्स ई फाइव, यहाँ पे आया क्वीन टेक सी फाइव और ताल ने शानदार कॉम्बिनेशन स्टार्ट किया क्वीन ए फोर चेक। यहाँ पे सी सिक्स आया जो कि ब्लंडर था, आपको नाइट खेल देना चाहिए, नाइट डी टू वगैरह, नाइट डी सेवन सही रहता, लेकिन यहाँ पे खेला गया सी सिक्स और यहाँ पे ताल ने सिंपली खेला कैसल्स। अभी देखिए ब्लैक का किंग स्टिल सेंटर में है, यहाँ पे आया नाइट जी सिक्स और इसका कैसे एक्सप्लॉइट किया ताल ने, उन्होंने खेला नाइट सी फोर, इस क्वीन पे अटैक है तो आया क्वीन ई सिक्स और यहाँ पे खेला ई फाइव इस नाइट पे अटैक करते हुए। अब देखिए ये दोनों पीसेस ऐसे ही हैं, तो यहाँ पे फोर्क आया और खेला हैंस ने बी सिक्स। उनका आइडिया था कि ताल यहाँ पे खेल देंगे बी थ्री वगैरह और गेम कंटिन्यू रहेगा, लेकिन जैसे ही ताल ने अपना मूव खेला, यहाँ पे ताल की क्वीन हैंगिंग है, नाइट हैंगिंग है, लेकिन ये सब छोड़ के ताल ने खेला ई टेक्स एफ सिक्स और हैंस उस वक्त लिखते हैं कि वो शॉक हो गए पूरी तरीके से। यहाँ पे आया B takes A four, best है, आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। यहाँ पे आया जी टेक्स एफ सिक्स, इस रुक को अटैक करते हुए, इसीलिए यहाँ पे आया रुक जी एट। और अब आया एक और किलर मूव जो ताल ने खेला, bishop F five. Just brilliant stuff है। देखिए क्यों बिशप एफ फाइव, आपकी क्वीन कहीं भी जा नहीं सकती, सारे स्क्वायर्स जो है कंट्रोल्ड है पीसेस से। अगर आप यहाँ जाएंगे, लेट्स से यहाँ अटैक करते हुए इस नाइट को, तो सिंपली यहाँ पे मेट इन वन है, नाइट डी सिक्स मेट। तो यहाँ हैंस को केयरफुल रहना था और उन्होंने खेला नाइट टेक्स एच फोर। ताल ने यहाँ पे खेला बिशप टेक्स क्वीन, यहाँ पे आया बिशप ए सिक्स और यहाँ पे ताल ने खेला नाइट डी सिक्स चेक, यहाँ पे आया किंग ई सेवन और यहाँ पे खेला बिशप सी फोर। इस बिशप को अटैक करते हुए अगर आप हमारा नाइट लेंगे तो बिशप ले लेंगे और बिशप लेंगे तो हम लोग नाइट से लेंगे। यहाँ पे आया रुक टेक्स जी सेवन, यहाँ पे आया जी थ्री क्योंकि ये पॉन अटैक था और इस नाइट को अटैक किया गया। यहाँ पे आया किंग टेक्स डी सिक्स और यहाँ पे आप ये ले नहीं सकते क्योंकि ये पिंड है, तो इसीलिए यहाँ पे आया बिशप टेक्स बिशप। यहाँ पे आया नाइट एफ फाइव, यहाँ पे खेला गया रुक ए बी वन, यहाँ पे आया एफ सिक्स। एफ सिक्स भी मिस्टेक था, यहाँ पे नाइट ई थ्री वगैरह बेस्ट होता, लेकिन देखिए ताल को आप लोग को लगता होगा केवल मिडिल गेम ही अच्छा था, लेकिन इस मैच में ताल दिखाते हैं कि उनको एंड गेम की समझ कितनी अच्छी है। यहाँ पे उनका पॉन स्ट्रक्चर अच्छा है, ऑल्दो वो पॉन डाउन है, लेकिन उन्होंने मैच कितने बढ़िया तरीके से कन्वर्ट किया। यहाँ पे आया रुक एफ डी वन चेक, यहाँ पे आया किंग ई सेवन, यहाँ पे खेला गया रुक ई वन चेक, यहाँ पे आया किंग बी सिक्स और यहाँ पे आया किंग एफ टू। यहाँ पे खेला गया सी फोर, यहाँ पे आया जी फोर, इस नाइट को अटैक करते हुए यहाँ पे आया नाइट ई सेवन और यहाँ पे खेला गया रुक बी सेवन। देखिए इस नाइट पे डबल अटैक है, तो यहाँ पे खेला गया रुक ए जी एट। अब ये किंग और रुक से दोनों से प्रोटेक्टेड है। यहाँ पे आया बिशप टेक सी फोर, इस रुक पे अटैक करते हुए यहाँ पे इसीलिए आया नाइट डी फाइव और यहाँ पे खेला गया बिशप टेक्स डी फाइव। आप ये रुक कैप्चर नहीं कर सकते क्योंकि आप रुक एक पीस डाउन हो जाएंगे, इसीलिए यहाँ पे खेला गया सी टेक्स डी फाइव। यहाँ पे आया रुक बी फोर, इस पॉन को यहाँ पे इस पॉन को अटैक करते हुए यहाँ पे आया रुक सी एट, यहाँ पे खेला गया रुक सी एट, इस पॉन को अटैक करते हुए, और यहाँ पे आया रुक टेक्स ए फोर, यहाँ पे आया रुक टेक्स सी थ्री, यहाँ पे आया रुक ए सिक्स चेक, यहाँ पे आया सी फाइव, और यहाँ पे खेला गया रुक टेक्स एफ सिक्स, यहाँ पे आया एच फाइव, यहाँ पे खेला गया एच थ्री, यहाँ पे आया एच टेक्स जी फोर, यहाँ पे आया एच टेक्स जी फोर और रुक एच सेवन। आइडिया है कि हम लोग रुक पेनिट्रेट करेंगे और यहाँ पे आया जी फाइव। ताल पुश कर रहे हैं पॉन किंग साइड पे, जो इम्बैलेंस उनके फेवर में है जिस साइड पे बोर्ड के, आपको जनरली उधर ही खेलना चाहिए। यहाँ पे आया रुक एच फाइव, इस पॉन को अटैक करते हुए, और यहाँ पे आया रुक एफ फाइव। यहाँ पे खेला गया रुक सी टू चेक, यहाँ पे आया किंग जी थ्री, किंग अपना एक्टिवेट कर रहे हैं ताल। यहाँ पे आया किंग सी फोर, यहाँ पे आया रुक ई फाइव, इस पॉन को डबल अटैक करते हुए यहाँ पे आया डी फोर, यहाँ पे खेला गया जी सिक्स, यहाँ पे आया रुक एच वन और यहाँ पे खेला गया रुक सी फाइव चेक। यहाँ पे आया किंग डी थ्री और यहाँ पे ट्रेड किया ताल ने, rook takes rook, king takes rook और यहाँ पे ताल ने खेला किंग एफ फोर। यहाँ पे आया रुक जी वन और ताल ने खेला सिंपली रुक जी फाइव और हेक्ट ने रिजाइन कर दिया। तो हैंस ने रिजाइन क्यों किया? क्योंकि अगर रुक टेक्स तो यहाँ पे किंग टेक्स, अगर आप ये पॉन क्वीन करेंगे तो यहाँ पे जी सेवन आएगा, ताल का पॉन जल्दी क्वीन होगा, यहाँ पे डी टू आएगा, यहाँ पे जी एट क्वीन, यहाँ पे आप भी क्वीन करेंगे और यहाँ पे ताल के पास है क्वीन बी थ्री चेक, यहाँ पे किंग डी टू आएगा और यहाँ पे सिंपली आएगा queen takes D one check, king takes और ये पॉन क्वीन हो जाएगा और ताल सिंपली जीत जाएंगे। तो ताल की कैलकुलेशन काफ़ी बढ़िया थी, उनका एंड गेम भी काफ़ी बढ़िया था। तो आशा करता हूँ आपको ये मैच अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई सजेशन हो किसी गेम पे बनाने के लिए तो आप कमेंट कर सकते हैं।